प्लाटिनम राउंड हो चुका वगे पूरा आपके साथ सारी लेटेट्स अब्डेट्स शेयर कर देता हूं कि स्थीब ने किस खिलारी को लिया पहले बताता चुलों के प्लाटिनम सबसे जो कहते हैं ना सबसे मेहंगा राउंड सबसे महंगे प्लेट्स इस राउंड के जारो सबसे पहले बात करेंगे लाहोर कलंदर की जिनके पास ओर्रेडी शाहिन शाह फ्रीदी मुझूद थे राशित खान मुझूद थे उन्होंने अपने हीरो फकर जमान को वापिस से पिक कर लिया है प्लैटिनम के अंदर दूसरे दर बात करेंगे कोईटा ग्लैडियेटर के पास और बात करें तो नवास थे इन्होंने वनिंदू हसारंगा को पिक किया है फस्स राउंड के अंदर इन्होंने नसीम शाह को राइट टू मैश रूल के तहद अपनी टीम में वापिस बला लिए इसको बाद में बात करेंगे अगला प्लेट के अगर मैं बात करूं तो मुल्तान सुल्तान इस सीजन के सबसे जो बड़ा नाम था डेविड मिलर डेविड मिलर को पिक कर लिए इनके पास और इंहोंने पहले नसीम शाह को पिक किया था लेकिन क्योंकि राइट टू मैच रूल यह होता है कि अगर आपकी कोई कोई टीम किसी प्लेट को पिक करती, तो स्टीम में, वह मों पहले खेला out थे, दूस्जी टीम में, तो दूस्जी टीम के पास ये चांस होता है कि वो डाइटू मैच रूल करके अपने प्लेट को वापिस ले सकती है, है तो इसलिए अपने को वापिस ले लिए है मुल्तान सुल्टान से तो इस वाइ process मुलता menor kia तो इस वा味ान्ों 거지 अगर्विकार मेन ने कमात्क कि ने बढ़ा किसम का striker अपने पास रखा है जबदस किसम का बोल वर विकर कीपर भी या और बल्ला बाद भी चीसा कहता है ना अग्रसिव किसम का बल्ले बाद है मजा एक ऐसा ओपनर भी खेल सकता है और ऐसा फिनिशर भी खेल सकता है अगर मैं बात कुर इसलामबाद यॉनाइटिड की तो इसलामबाद ने अपना हीडो टीट्वंडी वर्ल्ड कप का अलेडी हीडो है यह सलामबाद से खेलते हैं सलामबाद का बड़ा अर्सा से खेल रहे हैं साथ एलिक सेल को उन्होंने वापिस लिया प्लैटिनम के अंदर सेल ने बड़ी जवदस किसम के परफोर्मस दिखाए उसलामबाद ने इनको अपनी टेम में वापिस ले लिया है पिशावर जलमी की बात करें पिशावर जलमी ने उस प्लैटिनम को गोड़ किया जिसने पाकिसान को एशिया कप में बाहर कर गया था जीतावा मैश पाकिस इसका दुबारा से इसको पिक कर लिए अपनी टीम के अंदर इनके पास शर्फेन रदर फोर्ट ऑलरीडी मजूद है रजा पक्सा को उन्हें लिया हुए बाबर आजम मुहमदारिस इनकी आपने तो उनकी टीम तरी नजर आड़ी है क्राची किंग्स ने प्लैटिनम के अं प्लैटिनम के अंदर आइलेंड के यह प्लेयर है उनका रिकोर्ड बड़ा जबदस अगर मैं बात करूँ इस बंदे की तो इस यह बोलिंग के लिहा सके दिखा जाए तो 16.6 का इनका स्ट्राइक रेट है अच्छी किसम की बोलिंग करते हैं सैकिंड आउंड के अंदर और नसीम शाव को उन्होंने पिक कर लिया था को इठाने पहले ही और इसलामबाद की बात करे तो उन्होंने रहामान उला गुर्बास जो कि अफगानिस्तान के तेज खेलने वाले उनको पिक किया क्योंकि यह अपनी टीम को वापिस से बैक बोन दुबारा से जो कहते हैं बैक बड़े जादा प्लेड़ जो हैं वह नहीं हुए सोल्ट आउट यह हो गया है तो इसका मतलब है कि टीम ने होमवर्क किया तो देखना यह कहां तक कहा नहीं जाती है अभी कि प्लेटिनिम फिक्स तो आगे हैं टीम सामने नजर आ रही है मैं बात करूं तो इस वक के से देखा जाए ना तो पिशावर जलमी एंड जिसको कह सकते हैं मुल्तान सुल्तान यह बड़ी सूटेबल लगने हैं उसी के साथ था मुझे कराची के पिक अच्छी लगी मैथ्यू वेड की मैथ्यू वेड को ने बड़ा बड़ा जबदस किसंद का पिक लिए कि गुजर देखते हैं क्या होगर थोड़ी दिर बाद दुबारा आधिर होंगे फिलाल की जो मैंने पिक सी में आपके साथ शेयर कर चुका हूं इंशाला थोड़ी दिर बाद दूबारा आधिर होंगे तब सक के लिए अलाफिए